हेलो दोस्तों, आपके YouTube channel Targetwithmanvi में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोग लेकर आए हैं एसएससी सीजीएल की नोटिफिकेशन आउट हो गई है। इस वीडियो में आप लोगों को पूरी जानकारी दी जाएगी एसएससी सीजीएल में कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, Negative marking है नहीं कि है कि नहीं है, और Subject क्या क्या पूछे जाते हैं, क्या Pattern रहता है, एग्ज़ाम किस टाइप से आते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, और पूरी जानकारी दी जाएगी। यहाँ तक कि आप लोगों को इस वीडियो में बताया जाएगी कि, कि Age limit भी क्या है, इसकी पूरी जानकारी दी जाएगी। उससे पहले जो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलें। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो एस एस सी सी जी एल है उसकी नोटिफिकेशन आज ही से आउट हो गई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं S S S S C C G L, S S C C G L. तो इसमें क्या है, इसकी फुल फॉर्म सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए क्या होता है, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन होता है, ठीक है। तो आपको कब से date of submission online application उनतीस बारह दो हज़ार बीस से होगा, इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक होगा, मतलब इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक होगा। Last date and time of receipt online application ती इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। Last date and time of making online fee payment दो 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 हज़ार इक्कीस, मतलब दो जनवरी दो दो फरवरी दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, दो फरवरी तक दो हज़ार इक्कीस तक होगा, ठीक है। Last date and time of generation generation of online चालान तो चार दो दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। इसमें आप लोगों ने ये सब देख लिया। अब इसमें हम आपको बताते हैं date of tier second, tier first, date of तो schedule of computer based examination tier first, जो टीयर फर्स्ट होगा उसकी डेट भी यहाँ पे आपको दे दी गई है, उनतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को टीयर फर्स्ट होगा। तो यहाँ पे आप लोग बहुत ही अच्छा लेवल निकला, जिसने भी ग्रेजुएशन पास किया है, मतलब जिसने भी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, वो लोग इस फॉर्म को ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करें, उनके लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकल के आई है। और आप लोग अभी से अपने फॉर्म को अप्लाई कर दें, लास्ट में सर्वर प्रॉब्लम हो जाती है तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर अभी अप्लाई कर दें। और इसमें टीयर फर्स्ट की एग्ज़ाम डेट भी दे दी गई, अप्लाई करके आप लोग तैयारी में लग जाएँ। तो उनतीस उनतीस से होंगे आपका पेपर, उनतीस से होगा और सात छः दो हज़ार इक्कीस तक आपका पेपर चलेगा टीयर फर्स्ट का, ठीक है। और date of tier second examination to be notified later, मतलब जो, जो टीयर फर्स्ट हो जाएगा उसके बाद में आपको टीयर सेकंड की भी डेट दे दी जाएगी। तो ठीक है, तो आप लोग इसमें आप लोग जल्द से जल्द अपने सबसे पहले फॉर्म को अप्लाई करें। और फिर आपको अब यहाँ पे हम इस वीडियो में आगे बताएंगे क्या क्या Subject पूछे जाते हैं, आप लोग देख लीजिएगा, फिर आप लोग तैयारी में लग जाइए, ठीक है। यहाँ पे इतना पता चल गया आप लोगों को। अब यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि details of post following are likely post that will be filled up through this examination. Pay level क्या होता है, पे लेवल आप लोग देख सकते हैं क्या होता है, और इसमें सबकी अलग-अलग पोस्ट हैं, हर पोस्ट का अलग-अलग पे लेवल, ठीक है। Age limit भी इसमें दिया गया है, तो आप लोग देख सकते हैं, जिन स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं, इसमें कोई जो इसके जिसको बाद में देखना है वो लोग देख सकते हैं। देख सकते हैं हर एक अलग-अलग पोस्ट है, मतलब Inspector of income tax officer की अलग अलग है, ठीक है। इसमें हर एज एज ग्रुप में दिया हुआ है, तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं, ठीक है। और सबका इसके मतलब पे लेवल भी अलग अलग है, मतलब जिस जिसकी जैसी पोस्ट है उसी टाइप से आपका क्या हो जाएगा, उसी टाइप की आपकी सैलरी हो जाएगी, ठीक है। इसमें हम आप लोगों को बता देते हैं कि Age limit क्या ली जा रही है। तो Age limit आप देख सकते हैं, for the post of which age limit 18 to 27 candidate must have been born not earlier than two and one nineteen ninety four and not later than one one two thousand two, sorry two thousand three. तो इसमें आप जैसे सब एस सी एस टी का अलग दिया, ओ बी सी की अलग है, ए और पी डब्ल्यू डी एंड सबका अलग अलग सिस्टम दिया हुआ है। यहाँ पे हम सबसे पहले आप लोगों को बताते हैं Subject, क्योंकि Subject आप लोगों को पता चल जाएगा तो आप लोग फॉर्म का फॉर्म अप्लाई करने के बाद आप लोग प्रिपरेशन में लग जाएंगे, ठीक है। ये आप लोग नोटिस दे सकते हैं। अगर इस नोटिस को अगर अच्छे से आपको लोग पूरे आराम से देखना है तो आपको क्या करना है, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर आप जो जाएंगे उस पर सर्च करेंगे तो आप वो लोग और उसमें आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम जाएंगे तो सर्च करेंगे, नीचे हो जाएगा नोटिफ नोटिस को, तो नोटिस पे आप लोग क्लिक करेंगे, वहाँ से आपको नोटिस मिल जाएगी, ठीक है। तो उसमें आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या है। The examination will be conducted in four tiers, मतलब जो सीजीएल का पेपर होता है वो फोर टीयर्स पे होता है। टीयर फर्स्ट जो होगा वो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, टीयर सेकंड भी आपका क्या होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, टीयर थर्ड जो होगा pen and paper mode descriptive paper होगा, एंड टीयर फोर्थ में आपका क्या पूछा जाएगा, computer test and data entry skill test हो जाएगा, ठीक है। तो ये अगर आप ये चार स्टेजेस आपको पार करनी होंगी, अगर सीजीएल आपको क्वालिफाइड करना है तो इस चार स्टेजेस के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा और क्वालिफाइड भी करना पड़ेगा। तो इस ये और ये सारी प्रिपरेशन हमारे चैनल पे कराई जाएंगी, मतलब आपको हर एक अभी Subject बता देंगे, हर एक Subject पढ़ाया जाएगा, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस। तो इसीलिए हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें, बेल आइकन देना बिल्कुल ना भूलें। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सबका अलग दिया scheme of tier first examination में। तो आप हम यहाँ पे आपको लोग बता दें क्या क्या टीयर फर्स्ट में क्या पूछा जाएगा। तो टीयर फर्स्ट में आप देख सकते हैं कि जनरल इंटेलिजेंस मतलब कि रीजनिंग जो आएगी 25 क्वेश्चंस आएंगे, 50 मार्क्स के होंगे, ठीक है। फिर जनरल अवेयरनेस पूछी जाएगी, 25 क्वेश्चंस होंगे, 50 मार्क्स के होंगे। फिर मैथ की पूछी जाएगी, 25 क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स के। फिर इंग्लिश पूछी जाएगी, 25 क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स को। टाइम आपको कितना मिलेगा, वन आवर्स मिलेगा, one hours twenty minute for the candidate eligible for sacrified as a para of seven point one and seven point two, मतलब वन आवर्स आपको मिलेगा। तो आप लोगों को इतने Subject आपको टीयर फर्स्ट में आप लोग तैयारी करेंगे, फिर आप क्वालिफाइड होंगे। और ये सारी क्लासेस हमारे चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको जनवरी से प्रोवाइड की जाएंगी। तो जनवरी मतलब कि दो दिन बाद आपको इनकी क्लासेस दी जाएंगी। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, लाइक करें, ठीक है। यहाँ पे आप टीयर सेकंड में बताते हैं, टीयर सेकंड में भी आपका जो पेपर फर्स्ट होगा मैथ का होगा, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के होंगे। फिर इंग्लिश लैंग्वेज पूछी जाएगी, कॉम्प्रेजन टू हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के होंगे। पेपर सेकंड जो होता है, पेपर थर्ड होगा, स्टैटिक्स पूछी जाएगी, hundred and two hundred marks की। पेपर फोर्थ जो होगा general studies and finance economics, ठीक है, ये सब आपका पूछा जाएगा। इसमें टू आवर्स दिए जाएंगे फॉर ईच पेपर को के लिए, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, tier first and tier second will be consist of objective type. जो tier first and tier second होगा वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे, the question will be solve both English और हिंदी। जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो इंग्लिश में भी होगा, हिंदी में भी होगा। तो जो लोग हिंदी में देना चाह रहे हैं उनको वो लोग हिंदी में अपना चूज़ कर लेंगे, हिंदी में दे सकते हैं। जो इंग्लिश चूज़ करना चाह रहे हैं वो इंग्लिश में चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर आपका जो कंप्यूटर पे एग्जाम होगा तो वहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपको पढ़ना होगा। फिर लिखा हुआ है third in test and tier first there will be negative marking zero point fifty. जो आपकी Negative marking रहने वाली है वो कितनी रहने वाली है, जीरो पॉइंट फिफ्टी, क्योंकि आप लोगों के लोग ये पता होना चाहिए कि आपकी Negative marking कितनी होगी, तो zero point fifty for each wrong answer, ठीक है। एंड टीयर थर्ड में क्या कहा है, tier tier sorry tier second में there will be negative marking zero point two five, और जो टीयर सेकंड होगा उसमें Negative marking होगी जीरो पॉइंट टू फाइव और for each wrong answer in paper. और इन पेपर सेकंड में English language comparison zero point fifty marks each question wrong. अगर आप ईच क्वेश्चन रॉन्ग करते हैं तो जीरो पॉइंट फिफ्टी मार्क्स आपका डिडक्ट हो जाए, कम कट जाएंगे, ठीक है। ठीक है, सबका अलग अलग है दिया हुआ, तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर दे सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम बताते हैं टीयर थर्ड का जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन होगा वो पेन पेपर मोड होगा, हमने अभी बताया था। एंड डिस्क्रिप्टिव पेपर्स होगा, उसमें क्या पूछा जाएगा, writing of essay and letter and application etcetera, and maximum marks hundred और वन आवर्स आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। तो ये सब आप लोगों को पूरी जानकारी हम दे रहे हैं। अगर कुछ भी और पूछना है, अगर कोई क्वेरी है, अगर माइंड में कुछ भी कुछ पूछने के लिए क्वेश्चन माइंड में आ रहे हैं तो आप लोग कमेंट करिए, हम आपका रिप्लाई करेंगे, आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व की जाएगी। तो इसीलिए आप लोग अपना क्या कर लें, सब कुछ ये आप लोग दे सकते हैं। इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आप जब हो जाता है तो आपको क्या क्या मांगे, मतलब जो सर्टिफिकेट मांगे जाते हैं, मतलब तो Aadhaar card, voter ID card, driving licence, PAN card, passport, ID proof, employed ID card etcetera, इसमें से जो जो हो मांगा जाता है वो आप लोग दे सकते हैं, ठीक है। तो आप नोटिस को डाउनलोड कर लेंगे। अगर कोई भी प्रॉब्लम अगर नहीं डाउनलोड हो रही है तो आप लोग अगर, अगर आपकी ये नोटिस डाउनलोड नहीं हो रही तो आप लोग क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में हमको बताएंगे, तो हम हमको ये बता देंगे कि कैसे आपने आपको ये नोटिस आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और अगर कोई क्वेरी है तो हमारे चैनल पे आप लोग पूछ सकते हैं और हर एक क्वेश्चन की आप लोगों को प्रॉब्लम सॉल्व कराई जाएगी। ये ये सब्जेक्ट्स हैं, इनका आप स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें, क्योंकि आपको क्या करना है, फॉर्म फॉर्म अप्लाई करने के बाद में आप लोगों को क्या करना है, सिर्फ प्रिपरेशन में लगना है, क्योंकि प्रिपरेशन करेंगे तभी आपको सक्सेस मिलेगी। तो आप लोग जल्द से जल्द सबसे पहले आप लोग अपना फॉर्म अप्लाई कर देंगे, क्योंकि बाद में सर्वर प्रॉब्लम हो जाती है, और फिर ये आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर इसकी तैयारी में लग जाएँ, ठीक है। और फिर जन और अभी तक मेरे चैनल को अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना भूलें और लाइक करना तो बिल्कुल ही ना भूलें, क्योंकि जनवरी से मेरे पे चैनल पे आपको ये सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाए जाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।